नमस्कार, Prime TV में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ शिखा मेहरोत्रा। चार बजे की चार खबरें देख रहे हैं आप, जिसमें हम चर्चा करेंगे आज दिन भर की चार बड़ी खबरों पे। तो पहली खबर की ओर रुख करते हैं। एक साल से अधिक समय से दिल्ली की सीमाओं पर आंदोलन कर रहे संयुक्त किसान मोर्चा ने आज आंदोलन स्थगित करने का ऐलान किया है। संयुक्त किसान मोर्चा की बैठक में सरकार के प्रस्ताव पर चर्चा के बाद आंदोलन स्थगित करने की घोषणा की गई। सरकार की तरफ से कृषि सचिव के हस्ताक्षर वाली चिट्ठी किसान मोर्चा को भेजी गई। बैठक के बाद किसान मोर्चा के नेताओं ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर कहा कि सभी किसान नेता 13 दिसंबर को स्वर्ण मंदिर में मत्था टेकने अमृतसर जाएंगे। बैठक के बाद किसान नेता बलवीर सिंह राजेवाल ने कहा कि हम अहंकारी सरकार को झुकाकर जा रहे हैं। किसान नेताओं ने कहा कि आंदोलन खत्म नहीं हुआ, स्थगित हुआ है। मोर्चा खत्म हो रहे हैं। 11 दिसंबर से घर वापसी होगी। संयुक्त किसान मोर्चा बरकरार रहेगा। हर महीने 15 तारीख को बैठक होगी। गुरनाम सिंह चढ़ूनी ने कहा कि 15 जनवरी को बैठक बुलाई गई है, जिसमें सरकार ने वादे किए हैं, उनकी समीक्षा करेंगे। अगर वादे पूरे नहीं हुए तो फिर से आंदोलन कर सकते हैं। तो किसान आंदोलन खत्म हो गया है। आखिरकार एक साल के लंबे इंतजार के बाद सबसे लंबा आंदोलन कह सकते हैं हम इसे। एक साल तक यह आंदोलन चला और अब इसके बाद किसानों की घर वापसी हो रही है। पीएम नरेंद्र मोदी ने जब से कृषि कानून वापस लेने की बात कही, उसके बाद से ही ये चर्चा चल रही थी कि आखिर कब किसान आंदोलन खत्म होगा और कब किसान अपने घर वापस जाएंगे। किसानों की घर वापसी के लिए ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ये तीन नए कृषि कानून वापस लिए, जिसके बाद भी किसानों की कई मांगे थी जिसको लेकर वो आवाज उठा रहे थे। वहीं 13 दिसंबर को स्वर्ण मंदिर में मत्था टेकने अमृतसर जाएंगे किसान। बैठक के बाद किसान नेता बलवीर सिंह राजेवाल ने कहा है कि हम अहंकारी सरकार को झुका कर जा रहे हैं। लगातार ये बात पहले भी कही गई थी कि सरकार को झुकाएंगे और तीन नए कृषि कानून वापस लेने की जो मांग करी जा रही थी उसको पूरी करने की बात कह रहे थे। और जब तीन नए कृषि कानून वापस हुए तो एमएसपी की मांग भी उठने लगी। हालांकि ये मांग पहले से थी, लेकिन बार बार ये कहा गया कि एमएसपी की मांग जब तक पूरी नहीं होगी तब तक आंदोलन खत्म नहीं होगा। लेकिन आज आंदोलन खत्म करने की बात सामने आई, जहां ये बैठक हुई और बैठक के बाद इस बात का खुलासा हुआ और इस पे मुहर लगा दी गई कि किसानों का जो आंदोलन है उसे खत्म किया जा रहा है। लेकिन अभी भी कई बातें कही गई हैं। एक साल से अधिक समय तक चला दिल्ली की सीमाओं पर यह किसान आंदोलन आज खत्म हुआ। संयुक्त किसान मोर्चा ने आज आंदोलन स्थगित करने का ऐलान किया है। संयुक्त किसान मोर्चा की बैठक में सरकार ने प्रस्ताव पर चर्चा के बाद आंदोलन स्थगित करने की घोषणा की है। सरकार की तरफ से कृषि सचिव के हस्ताक्षर वाली चिट्ठी किसान मोर्चा को भेजी गई है।
बैठक के बाद किसान मोर्चा के नेताओं ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर कहा कि सभी किसान नेता 13 दिसंबर को स्वर्ण मंदिर में मत्था टेकेंगे, अमृतसर जाएंगे। बैठक के बाद किसान नेता बलवीर सिंह राजेवाल ने कहा कि हम अहंकारी सरकार को झुका कर जा रहे हैं। तो जब सरकार ने तीन नए कृषि कानून वापस लिए, जिसका समर्थन किसानों का समर्थन पूरा विपक्ष कर रहा था, लगातार मांग कर रहा था कि तीन नए कृषि कानून वापस हो, एमएसपी पर कानून बने, तीनों नए कृषि कानून की वापसी पर भी सरकार को जमकर घेरा गया विपक्ष द्वारा, किसानों द्वारा, लेकिन एक खुशी की लहर भी देखने को मिली। और इसी खबर में हमारे साथ ज्यादा बातचीत के लिए संवाददाता गौरव श्रीवास्तव जुड़ चुके हैं। गौरव, जिस तरह से एक साल के लंबे इंतजार के बाद अब किसानों का आंदोलन खत्म हो गया है, आने वाले चुनावों पर इसका क्या असर पड़ने वाला है?
देखिए शिखा, मैं बता दूं बहुत बड़ा मुद्दा था। निश्चित तौर पर देखा जा रहा था कि सरकार की नाकामी बताई जा रही थी और लगातार विपक्ष इस मुद्दे को लेकर केंद्र सरकार की बात करें चाहे उत्तर प्रदेश सरकार की बात करें, लगातार हमलावर थी। और देखा क्योंकि किसान आंदोलन का अगर आप उसका जो आधार देखें तो कहीं ना कहीं पंजाब और पश्चिमी उत्तर प्रदेश से जुड़ा हुआ था और खासतौर से उत्तर प्रदेश के जो किसान संगठन थे उनकी भूमिका इसमें महत्वपूर्ण जरूर महत्वपूर्ण थी। और साथ ही साथ पंजाब के कुछ जो, जो किसान संगठन थे उनको मिला के जो गठबंधन बना हुआ था वो इस मोर्चे की अगुवाई कर रहा था, किसान आंदोलन की अगुवाई कर रहा था। लगभग लगभग तीन सौ अठहत्तर दिन बाद एक किसान आंदोलन को वापस करने का आदेश दिया गया है। मैं आपको बता दूं कि उन्नीस नवंबर को जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी झांसी और महोबा के दौरे पर थे तो उन्होंने एक ऐतिहासिक ऐलान करते हुए किसी कानून को वापस लेने की घोषणा की थी, जिसके बाद लोकसभा और राज्यसभा में किसी कानून को जो वापस करने की प्रक्रिया थी वो शुरू हो गई थी। तो हालांकि उस समय भी कई किसान किसान संगठनों ने इस बात पर खुशी जताई थी, पर साथ ही साथ संयुक्त किसान मोर्चा एसकेएम और जो किसान नेता है राकेश टिकैत, जो शुरू से ही इस किसान आंदोलन के बड़े अगुवा के रूप के तौर के रूप में तौर पर सामने आए हैं, उन्होंने कहा था कि जब तक कि हमको एमएसपी और तमाम जो हमारी बातें हैं उस पर गारंटी नहीं मिलेगी तब तक हम किसान आंदोलन को वापस नहीं करेंगे। हालांकि सरकार की तरफ से चार दिसंबर को भी एक पत्र जारी किया था। उन्होंने कहा था कि पांच लोग आएँ और हमसे बात करें और जो जो उनकी मांगे हैं उस पर हम विचार करेंगे और कोई इसका एक समझौता पत्र तैयार किया जाएगा जिससे कि आने वाले भविष्य में किसान आंदोलन को वापस लिया जा सके। और जिसके तहत सरकार द्वारा जो जो पाँच मांगे थी किसानों की, फिलहाल जो छः मांगे थी उनमें पाँच मांगों को उनको बात की गई है, जिसमें एमएसपी को लेकर एक नीति भी बनाई जाएगी।
जी।
इसके साथ साथ जो पराली जलाने के जो मुकदमे होते हैं, जो कि आईपीसी के तहत जो धारा जो, जो, जो आपकी जो दंडात्मक कार्रवाई होती है धारा पंद्रह और चौदह के तहत, उससे उनको क्रिमिनल एक्ट उससे हटाया जाएगा पराली के मुकदमे से। इसके अलावा जो एमएसपी है उस पर सरकारी नीति के अलावा के जो सर, जो किसानों के मुकदमे हैं उनको वापस लेने की बात भी की गई है। और इसके साथ ही साथ जो इस किसान आंदोलन में जो उत्तर प्रदेश और हरियाणा के जो किसान जो क्षति हुई है, जिनकी मौतें हुई हैं, उनको भी मुआवजा राशि उत्तर प्रदेश की और हरियाणा सरकार देगी। तो ऐसे कुल मिला के पांच मुद्दे थे जिनको भारत सरकार ने पत्र जारी किया है। जो भारत सरकार कृषि सचिव है जो संजय अग्रवाल है, उन्होंने पत्र जारी किया है जिसको लेकर किसान संगठन की बैठक भी हुई थी और बाद में इस किसी आंदोलन को एक प्रेस वार्ता के माध्यम से खत्म करने की घोषणा कर दी गई है।
जी गौरव, जिस तरह से किसान नेता बलवीर सिंह राजेवाल ने कहा है कि हम अहंकारी सरकार को झुका कर जा रहे हैं और अभी भी बैठक के बैठकों का दौर चलता रहेगा, क्या कहेंगे इस पे?
देखिए, उन्होंने जो संयुक्त किसान मोर्चा है, उनके जो नेता हैं बलबीर सिंह, उन्होंने एक, एक तौर साफ कहा है कि एमएसपी की जो समिति बनाई गई है, जब तक उस पर हम पूरी तरह से संतुष्ट नहीं होंगे तब तक हम इसकी महीने दर महीने इसकी समीक्षा हम करते रहेंगे। जब हम संतुष्ट हो जाएंगे तो हम तब इसके लिए कोई बात नहीं की जाएगी। पर अगर भी सरकार ने जो पांच हमारी बातें बताई हैं, अगर इसके तहत सरकार काम करती है और अगर इससे फिरती है तो फिर हम किसान आंदोलन करने को बाध्य होंगे और फिर किसान सड़कों पर उतरेगा, क्योंकि लगभग लगभग तीन सौ अठहत्तर दिन का एक बड़ा समय होता है जो आंदोलन का, जो किसान आंदोलन द्वारा किया गया है। तो उनका कहना है सरकार ने जो सरकार ने जो हमको बातें रखी हैं, जो प्रस्ताव रखे हैं, हम उस पर सहमत हैं, हम अपने आंदोलन खत्म कर रहे हैं। हालांकि कुछ जब उन्नीस नवंबर को घोषणा हुई थी तब, तब तब भी कुछ किसान संगठन जो है सिंधु बॉर्डर से अपने टेंट को हटा के चले गए थे, पर हालांकि उसके बाद लगातार किसान मोर्चे के द्वारा आह्वान किया आह्वान किया गया था कि सब कि समस्त किसान लोग आए और अभी आंदोलन खत्म नहीं हुआ है। केवल सरकार ने केवल और केवल किसी किसी कानून को वापस लेने की घोषणा की है, जब तक ये प्रक्रिया के तहत नहीं होगा। उसके बाद भी लगातार चार दिसंबर को एक बैठक की गई थी संयुक्त किसान मोर्चा की, उसमें कहा गया था कि चार दिसंबर को बैठक होगी, इसमें बड़ा फैसला लिया जाएगा। उसके चार दिसंबर की बैठक के बाद भी पांच नाम सरकार को भेजे गए थे जिन्होंने बातचीत की थी।
जी
उसके बाद सरकार की तरफ से सहमति पत्र आया था और इस सहमति पत्र को आने के बाद संयुक्त किसान मोर्चा ने इस संयुक्त बैठक करके इस किसान आंदोलन को वापस लेने का ऐलान किया है।
जी बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए और तमाम बातचीत के लिए। इस खबर पर हमारे साथ संवाददाता गौरव जुड़े थे। तो लंबे इंतजार के बाद आखिरकार किसानों का प्रदर्शन खत्म हो गया है और किसान अब घर वापसी कर रहे हैं। ओमिक्रॉन के बढ़ते खतरे के बीच कोरोना की रफ्तार बढ़ती हुई दिखाई दे रही है। स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार देश में पिछले 24 घंटे में कोविड के 9,419 नए मामले सामने आए हैं। वहीं इस वायरस से एक सौ उनसठ लोगों की मौत हुई है। रिपोर्ट के अनुसार देश में वायरस के संक्रमण से रिकवरी रेट अंठानवे दशमलव तीन छह प्रतिशत है। वहीं पिछले 24 घंटे में आठ हजार दो सौ इक्यावन लोग ठीक भी हुए हैं। नए आंकड़ों के साथ ही देश में इस वायरस से संक्रमित होकर ठीक होने वाले कुल लोगों की संख्या अब तीन करोड़ चालीस लाख संतानवे हजार तीन सौ अट्ठासी हो चुकी है। रिपोर्ट के अनुसार देश की डेली पॉजिटिविटी रेट शून्य दशमलव सात तीन प्रतिशत है। बता दें कि पॉजिटिविटी रेट लगातार छियासठ दिनों से दो प्रतिशत से नीचे है, जिससे कहा जा सकता है कि देश में कोरोना संक्रमण की रफ्तार में काफी कमी आई है और उसके संक्रमण की स्थिति फिलहाल स्थिर है। वहीं संक्रमण की वीकली पॉजिटिविटी रेट शून्य दशमलव सात चार प्रतिशत है, जो कि पिछले चौबीस दिनों में एक प्रतिशत से नीचे है। और इस खबर पर भी हमारे साथ संवाददाता गौरव बने हुए हैं। गौरव, जिस तरह से कोरोना में लगाम लगती हुई नजर आ रही है, वहीं दूसरा तरफ ओमिक्रॉन का खतरा भी देखने को मिल रहा है, क्या कहेंगे इस पे?
कोरोना में जो मैं आपको बताऊँ मामले तो लगातार आ रहे थे, पर जिस तरह से अभी जिस तरह से ओमिक्रॉन की दस्तक हुई थी, जो कि लगभग लगभग अब तक 40 देशों में फैल चुका है और ब्रिटेन में भी लगभग लगभग मैं आपको बता दूँ कल ही इसके 130 मामले नए मामले आए हैं। तो माना जाता था कि ओमिक्रॉन की दस्तक के साथ ही यहाँ पर जो कोरोना के रेट है, जो जो आपकी पॉजिटिव रेट है वो बढ़ गया था। और आप जैसा कि आप बताया कि दो नौ हज़ार चार सौ उन्नीस मामले आ गए थे और एक सौ उनसठ मौतें भी हुई हैं पिछले 24 घंटों में। तो, तो कोरोना के जो मामले हैं वो लगातार देश में आ रहे थे। हालांकि एक राहत की बात जहां पर जरूर है कि लगभग लगभग पिछले छियासठ दिनों से जो पॉजिटिविटी रेट है वो दो, दो परसेंट से नीचे गया है। लगभग लगभग दो, zero point seven six seven two और zero point six six percent इस समय कोरोना का पॉजिटिविटी रेट चल रहा है। तो एक थोड़ी सी राहत की खबर है, पर इसके साथ ही साथ जो ओमिक्रॉन के जो मामले अचानक देश में आए हैं, लगभग अब तक, अब तक की जानकारी के अनुसार लगभग सत्ताईस मामले मिल चुके हैं, क्योंकि लगभग दो दिन पहले इसके इक्कीस मामले थे, उसके दो मामले कल आए थे और आज मामलों के हिसाब से लगभग चार मामले उड़ीसा से आए हैं, जो कि बाहर से उनकी ट्रैवल हिस्ट्री थी। तो माना जा सकता है कि सत्ताईस मामले हो चुके हैं। तो ओमिक्रॉन को लेके लगातार प्रयास है, खास ही खास जो फ्लाइट के बाहर के लोग आ रहे हैं उन सभी की जीनोम सिक्वेंसिंग की जा रही है, क्योंकि कोरोना में अंतर देखना है कि अल्फा है, डेल-, डेल्टा है, कि जो नया वेरिएंट जो अभी दक्षिण अफ्रीका से शुरू हुआ है उसकी पहचान करना जरूरी है। तो वो पहचान केवल जीनोम सिक्वेंसिंग के माध्यम से ही की जा सकती है। इसी जो, जो भी बाहर से फ्लाइट आ रहे हैं, मरीज आ रहे हैं, अगर संक्रमित पाए जाते हैं तो सबकी जीनोम सिक्वेंसिंग की जा रही है और एक डाटा निकाला जा रहा है कि ओमिक्रॉन से कितने लोग संक्रमित हुए।
जी
हालांकि अगर उत्तर प्रदेश की बात करें तो उत्तर प्रदेश में भी कुछ मामले बढ़े हैं, पर सरकार द्वारा फिर से ही गाइडलाइन जारी कर दी गई कि जहां जहां आपके मामले बढ़ेंगे वहां वहां पर आप मास्क को बिल्कुल लागू कराइए, कोई नियम का वहां पर मौजूद कराइए। अगर राजधानी लखनऊ की बात करें, यहाँ भी कुछ मामले बढ़े थे, तो जिसको लेकर सरकार द्वारा आदेश दिया गया है कि जो भीड़ भाड़ वाली जगह नहीं होगी और शादियों में भी आयोजन होगा, जो बंद आयोजन होगा उसमें सोलह से ज़्यादा की अनुमति नहीं दी जाएगी और ख़ास तौर से मास्क को बिल्कुल पूरी तरह से अनिवार्य करने की प्रक्रिया भी सरकार द्वारा जारी कर दी गई है।
जी बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए और तमाम बातचीत के लिए। इस खबर पर हमारे साथ संवाददाता गौरव जुड़े थे। तो कोरोना के मामलों में लगाम लगती हुई नजर आ रही है, पहले के मुकाबले अब कम हो रहे हैं कोरोना के मामले देश में, लेकिन जहां पे कोरोना के मामले बढ़ रहे हैं वहां पे सरकार सतर्क नजर आ रही है। देश ने बुधवार को अपने सबसे बड़े सैन्य अफसर को खो दिया। तमिलनाडु के कुन्नूर में वायुसेना का एम आई सेवनटीन हेलीकॉप्टर क्रैश हो गया, जिसमें chief of defence staff Bipin Rawat, उनकी पत्नी मधुलिका रावत समेत कुल तेरह लोगों की मौत हो गई। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने लोकसभा में इस घटना के बारे में जानकारी दी। उन्होंने बताया, आठ दिसंबर को जनरल बिपिन रावत, उनकी पत्नी मधुलिका और अन्य सैन्य अधिकारी की जो मृत्यु हुई है वो दुखद है और जानकारी देते हुए कहा कि आप सबके सामने उपस्थित हूं।
CDS general Bipin Rawat defence service वाले वेलिंगटन के स्टूडेंट्स के साथ बातचीत करने के लिए अपने शेड्यूल विजिट पर थे। वायुसेना के M I seventeen V five helicopter ने बुधवार को ग्यारह बजकर अड़तालीस मिनट पर सुलूर एयरबेस से उड़ान भरी, पर सुलूर एयरबेस के एयर ट्रैफिक कंट्रोल ने लगभग बारह बजकर आठ मिनट पर हेलीकॉप्टर से अपना कॉन्टेक्ट खो दिया। सीडीएस बिपिन रावत का पूरे सैन्य सम्मान के साथ अंतिम संस्कार कर दिया गया। वहीं अन्य अफसरों को भी अंतिम संस्कार की प्रक्रिया के दौरान सैन्य सम्मान दिया जाएगा। रक्षा मंत्री ने कहा, वायुसेना चीफ वी आर एस चौधरी को घटना की सूचना मिलते ही बुधवार को घटनास्थल पर भेज दिया गया है। उन्होंने घटनास्थल और वेलिंगटन अस्पताल जाकर स्थिति का जायजा लिया। इस घटना की जांच एयर मार्शल मानविंदर सिंह करेंगे।
General Bipin Rawat Defence Services Staff College Wellington के स्टूडेंट ऑफिसर से इंटरैक्ट करने के लिए अपने एक शेड्यूल्ड विजिट पर थे। एयरफोर्स के M I seventeen V five helicopter ने कल ग्यारह बजकर अड़तालीस मिनट पर सुलूर एयर एयरबेस से अपनी उड़ान भरी, जिसे बारह बजकर पंद्रह मिनट पर वेलिंगटन में लैंड करना था। सुलूर एयरबेस के एयर ट्रैफिक कंट्रोल ने लगभग बारह बजकर आठ मिनट पर हेलीकॉप्टर से अपना कांटेक्ट खो दिया। बाद में कुनूर के पास जंगल में कुछ स्थानीय लोगों ने आग लगी हुई देखी। जब वे भागकर उस स्थान पर पहुंचे तो उन्होंने मिलिट्री हेलीकॉप्टर के अवशेष को आग की लपटों से घिरा हुआ देखा। स्थानीय प्रशासन से एक बचाव दल उस जगह पर पहुंच गया। उन्होंने क्रैश साइट से सर्वाइवर्स को रिकवर करने का भी प्रयास किया। उस अवशेष से जितने भी लोगों को निकाला जा सका उन सबको यथाशीघ्र वेलिंगटन के मिलिट्री हॉस्पिटल पहुंचाया गया। प्राप्त जानकारी के अनुसार उस हेलीकॉप्टर में सवार कुल चौदह लोगों में से तेरह लोगों की मृत्यु हो गई। जिन लोगों की दुर्भाग्यपूर्ण मौतें हुई उनमें चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ और उनकी धर्मपत्नी श्रीमती मधुलिका रावत, उनके रक्षा सलाहकार brigadier Lakhwinder Singh Lidder, staff officer lieutenant colonel Harjinder Singh और एयर फोर्स हेलीकॉप्टर क्रू समेत आर्म्ड फोर्सेस के अन्य नौ लोग शामिल हैं।
और इस खबर पर हमारे साथ ज्यादा बातचीत के लिए संवाददाता नितिन कुमार जुड़ चुके हैं। नितिन, ग्रुप कैप्टन वरुण सिंह की इस वक्त हालत किस तरह की है?
कैप्टन वरुण सिंह की हालत की अगर बात करी जाए तो वो काफ़ी गंभीर रूप से घायल हैं, बन केस उनका भी है और लेकिन हालांकि उनका ट्रीटमेंट जो है वो चल रहा है, लेकिन ये बताया जा रहा था कि उन्हें हैदराबाद शिफ्ट किया जा सकता है इलाज के लिए, क्योंकि मिलिट्री अस्पताल में भी उनका इलाज चल रहा था और अगर उनकी स्थिति नहीं सुधरती है तो कुछ समय बाद उन्हें हैदराबाद भी शिफ्ट किया जा सकता है इलाज के लिए।
जी।
बाकी के लोगों की अगर बात करी जाए तो जो अब हमारे बीच नहीं है, जिसमें बिपिन रावत हैं, उनकी पत्नी है और बाकी के जो 11 अधिकारी थे, 11 सेना के जो जवान थे जो अब हमारे बीच नहीं है, उनके पार्थिव शरीर को भी दिल्ली लाने की जो प्रक्रिया है वो लगभग शुरू हो गई है और कल उनकी श्रद्धांजलि सभा होगी और उसके बाद जो लास्ट क्रिमिनेशन होता है वो किया जाएगा। शिखा
जी नितिन, हम ये भी जानकारी चाहेंगे कि जो जांच के आदेश दिए गए हैं वो कहां तक पहुंची है?
देखिए, जांच के आदेश दिए गए हैं, कमेटी बनाई गई है और उसकी जांच पूरी की जा रही है, क्योंकि जिस तरह से ये हादसा हुआ है और कल हम जिस जिन बातों पर चर्चा कर रहे थे लगभग अभी तक वही तथ्य भी निकलकर सामने आए हैं। क्योंकि हम जिस तरह से आ, कल जब Prime TV पर यह खबर चल रही थी शिखा, तो उस दौरान मैंने काफ़ी चीज़ें बताई थी कि आ, जीरो खराब विजिबिलिटी के चक्कर में, खराब विजिबिलिटी की वजह से ही आ, ये हादसा हुआ है। और जो स्थानीय लोग हैं उनका भी साफ तौर पर यही कहना है, क्योंकि आ, कल जब Prime TV पर यह खबर चल रही थी तो खराब विजिबिलिटी की बात कही गई थी और ये कहा गया था कि जहां पर यह हादसा हुआ है वो पहाड़ी इलाका है, वहां पर कई सारे जो जंगल हैं वो भी हैं, कई सारे जो पेड़ हैं, पेड़ों की डंठाल है वो भी निकली हुई है।
जी।
और ऐसे में स्थानीय लोगों की तरफ से भी इस बात को कहा गया है कि जो हेलीकॉप्टर था वो उड़ते उड़ते आया है और उसके बाद पेड़ की किसी डंठाल से टकरा गया है और उसके बाद वो हेलीकॉप्टर जमीन पर गिर गया है और वो बिल्कुल आग में तब्दील हो गया।
जी।
और उस दौरान
लेकिन नितिन, जिस तरह के पायलट होते हैं इस विमान को उड़ाने के लिए, वीवीआईपी के विमान को उड़ाने के लिए जो सर्वश्रेष्ठ पायलट होते हैं, उनके होते हुए इस तरीके की हादसा होना संभव है?
देखिए, पायलट की बात करी जाए तो इस तरह के देखिए मशीन है, टेक्निकल चीजें हैं। सबसे अहम बात यहाँ पर शिखा यही है कि विजिबिलिटी अगर सही नहीं थी, मौसम खराब था तो हेलीकॉप्टर को उड़ाना नहीं चाहिए था, क्योंकि बारिश का भी संभावना वहां पर थी, बादल लगातार बने हुए थे, कोहरे की संभावना थी और ऐसे में जो पहाड़ी इलाका है वहां पर हेलीकॉप्टर या फिर किसी भी विमान को उड़ाना सही नहीं है। दूसरी चीज टेक्निकल फॉल्ट की बात कही जा रही थी, लेकिन ये M M I one M I one seven जो विमान है ये बाहर का विमान है, इसे भारत ने खरीदा हुआ है रशिया से और इसकी जो तकनीकी चीजें हैं वो काफी बेहतर हैं। इसके अलावा जितने अधिकारी इसमें बैठे हुए थे, क्योंकि सीडीएस बिपिन रावत इसमें बैठे हुए थे, तो जाहिर सी बात है आ, आ, उसकी जो टेक्निकल चीजें हैं उसकी जांच परख पहले ही कर ली गई होंगी और उसके अंदर किसी प्रकार से कोई टेक्निकल खामियां नहीं होंगी। लेकिन राजनाथ सिंह जो कि देश के रक्षा मंत्री हैं, उन्होंने आज संसद में इस बात को कहा है कि बारह बजकर आठ मिनट पर जो संपर्क था वो संपर्क टूट गया है। इन सबके बीच एक सबसे अहम बात यह है शिखा कि जो ब्लैक बॉक्स होता है वो ब्लैक बॉक्स रिकवर किया गया है सेना की तरफ से, वायुसेना की तरफ से, और अब उस ब्लैक बॉक्स से सारी डिटेल्स निकाली जाएंगी, क्योंकि ब्लैक ब्लैक बॉक्स वो बॉक्स होता है जिसमें 25 से 28 घंटे का जो डाटा होता है वो डाटा रहता है, उससे ये पता चल सकता है कि क्या तापमान था हवाई जहाज में जब जब उसका उसके साथ ये दुर्घटना हुई है, फ्यूल कितना था, स्पीड कितनी थी, जो जो हादसा हुआ है, हादसे के कारण क्या थे, ये सारी जो चीज़ें हैं ये ब्लैक बॉक्स से पता चल सकती हैं और इसी वजह से अब वो ब्लैक बॉक्स को रिकवर रिकवर करके जो जांच कमेटी बनाई जाएगी उसको सौंप दिया जाएगा और वो जांच कमेटी इस पर जो रिपोर्ट है वो रिपोर्ट निकाल कर देगी।
जी।
शिखा।
जी बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए और तमाम जानकारी के लिए। इस खबर पर हमारे साथ संवाददाता नितिन जुड़े थे। तो सीधे तौर पर अब जांच चल रही है और जो कैप्टन है अभी भी घायल है, उनका इलाज चल रहा है, बेहतरीन इलाज देने की पूरी कोशिश कर रही है सरकार। दिल्ली के रोहिणी कोर्ट में गुरुवार सुबह एक विस्फोट हो गया। दमकल अधिकारियों ने ये जानकारी दी कि प्रारंभिक रिपोर्ट में विस्फोट की वजह लैपटॉप का फटना बताया गया है। हालाँकि पुलिस ने कहा कि वो मामले की जांच कर रही है। रोहिणी कोर्ट ब्लास्ट के बाद मौके पर जांच में पहुँचे स्पेशल सेल के एक अधिकारी ने बताया कि ब्लास्ट टीम के डब्बे में हुआ था और ब्लास्ट के बाद सफेद पाउडर कोर्ट के रूम में बिखर गया। कुछ कील, बैटरी और वायर भी बिखरे हुए मिले। दमकल अधिकारियों ने बताया कि उन्हें सुबह दस बजकर चालीस मिनट पर विस्फोट की जानकारी मिली, जिसके बाद घटनास्थल पर सात अग्निशमन गाड़ियां भी भेजी गई। अधिकारियों ने बताया कि विस्फोट के बाद अदालत में कार्रवाई निलंबित कर दी गई और मौके पर पहुँची पुलिस ने अपनी जांच शुरू कर दी। पुलिस सूत्रों के मुताबिक बैग में लैपटॉप के साथ टिफिन भी था। टिफिन ब्लास्ट होने की संभावना बताई जा रही है और एंटी टेरर यूनिट के वरिष्ठ अधिकारी का कहना है कि जब बीडीएस और एफएसएल विशेषज्ञ इसकी जांच नहीं कर लेते तब तक पुष्टि नहीं कर सकते धमाका कैसे हुआ है और ये किस तरह का धमाका है। और इस खबर पर हमारे साथ संवाददाता विभांशु जुड़ चुके हैं। विभांशु, क्या वजह बताई जा रही है इस विस्फोट की?
जी, इस विस्फोट की वजह ये बताई जा रही है कि वहाँ एक लैपटॉप था जिसमें इलेक्ट्रॉनिक कुछ डिवाइस डिवाइस में ब्लास्ट हुआ, जिसकी वजह से वहाँ अफरा तफरी मच गई। दिल्ली के रोहिणी कोर्ट के रूम नंबर 102 में कुछ संदिग्ध इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस में ब्लास्ट हुआ और वहाँ फिर ये अफवाह फैला दी गई कि गोली चली है, जिसको देखते हुए रोहिणी जिले के एसपी और डीएसपी मौके पे पहुँचे और जायजा लिया और वहाँ जब ब्लास्ट की कॉल गई तो सात एंबुलेंस भी वहाँ पहुँचा दिए गए।
जी जी जी
मौके पे बताया जा रहा है कि दो लोग घायल हैं जिन्हें नज़दीकी अस्पताल में एडमिट करा दिया गया है।
जी बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए और तमाम जानकारी के लिए। इस खबर पर हमारे साथ संवाददाता विभांशु जुड़े थे। तो रोहिणी कोर्ट में लैपटॉप फटने से जो हादसा हुआ है, विस्फोट हुआ है, हालाँकि इसमें सभी सुरक्षित हैं, लेकिन अभी इसकी जांच करी जा रही है कि ये किस तरह का, क्या ये बम था या फिर सिर्फ लैपटॉप ब्लास्ट हुआ है। चार बजे की चार बड़ी खबरों में फिलहाल इतना ही। तमाम खबरों के लिए देखते रहिए Prime TV.